अलो बच्चों, आज हमारा question है, convert each of the fallen fraction into a percentage, हमें इनको किस में करना, percentage में, अब देखो हमारा 24 upon कितना 100 है, 24 upon 100, ठीक है, मुझे इसको percentage में convert करना, percentage में कभी भी हमारा, हमारा 100 में 24 है, अब मुझे इसको percentage में convert करना, तो इंटू क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा, भाइ, percentage में convert करने लिए, हमेसा हमें, इंटू से, 100 से, इंटू करना पड़ता, भाइ, यह तो यह cut गया, तो कितने percentage बने हमारे, 24% बनी, ओके, as if 14 upon कितना 100 है, 14 upon कितना हमारा 100, अब मुझे percentage में convert करना, तो कितने इसको, 100 से, 100 से फिर 100 कर गया, कितना आ जाएगा, 14% बन जाएगा, ओके, देखो 7 upon 10, कितना, 7 upon 10, इंटू 100, 10 कि टेवल, 100 तक बोलो, 10 10 जा 100, और देखो 7 into, 7 into 10 कितना हो जाएगा हमारा, 70%, कितना बन गे हमारा, 70%, 100, 1 upon 5, देखो 1 upon 5, अब परसेंटेजर करना कितना से, इंटू 100, 100 बन जाएगा, कितना हो जाएगा, भाई, 100 हो जाएगा, अपॉन 5, 5 कुछ को दिवाइड करता, 5 तू जा 10, और ये 0 यहा, कितना परसेंट, 20%, परसेंट, ओके, 5 तू जा 10, और 1, 11, 11 upon 5, भाई, यह हमारा, mixed fraction में थे, तो यह दोना आपस में, multiply होते हैं, मादब 5 into 2, ठीक तो फाइगा, तो यह कितना 10 होता, यह वन, इस मिक्साद, पलस होता, तो 5 तू जा 10, 1, 11, 11 upon 5, यह हमारा, क्या होता, mixed fraction, यह हमारा, whole number, 1 upon 5, प्रोपर fraction है, यह दोना, multiply होए, और यह पलस हो, अब हमें, इसको किस में निकालना, परसेंट में, 11 upon 5 into 100, 5 तू जा 10, और यह 0, तो 11 into 20, 11 तू जा कितना होता, 22, यह 0, कितना परसेंट होगा, 220 परसेंट, तो यह भी हमारा, क्यास में, mixed fraction में, 10 तू जा 20, और यह 3, 23 upon 10 हो जाएगा, percentage में करना, into 100, 10 तेंट जा 100, multiply हो जो 230 परसेंट, 3 upon 20 into 100, तू जिरो से जिरो कर गए, 2, 5, 0, 10, 3, 5, 0, कितना हो जाएगा, 15 परसेंट, ओके?